यह योग वाला प्रिंसेस कट है इसके पहले हमने जो अखंड प्रिंसेस कट पूरा प्रिंसेस कट जिसको योग नहीं था उसका जो ड्राप्ट किया था उसी तरह से यह ड्राप्ट हमने किया है इसमें देखो दो इंच बढ़ाया है एक के बाहर दो इंच बढ़ाया है यह ब शुन्ने से यह टक्स लाइन खीच लिये है टक्स पाइंट अथिक पाव इंच लिया है इसमें उसी तरह से 6 से 15 यह जो आगे का बगल घेरा है वो भी हमने इसी तरह से जोड लिया है और आगे का गला 10 से 16 यह 7 इंच लिया है देखो और दाए इंच चवड़ाई लेकर यह जोड़ा है और जो हमने दो इंच ज्यादा लिया था यह 12 नंबर की जो लाइन खीचे वो आगे के गले को जोड़ दी है बस अभी इसके आगे हमें देखना है 12 से 13 12 से 13 हमको पहुने दो इंच लेना है इसको योग पट्टी है योग य 12 से 13 पहुने दो इंच लिया है उसी तरह से 4 से 14 यह पहुने दो इंच लिया है चार से 14 पहुने दो इंच लिया है और एसे सी चाती का दसवा भाग और 5 इंच लिया है एसी का पट्ट है हो कमर रेशा को सीधा जोड़ा है ठीधी तरह से जोड़ा है और जो हमें 5 दो इंच 5 दोंच दो जो पॉइंट लेते ओव पॉइंट कमर रेशा में जो लाइन गयी है सी की उसी को जोड़ा जैसे वीडियों में दिखाया है उसी तरह से हमको जोड़ा है पाउने दो इंच उपर पाउने दो इंच उपर फिर हमें टक्स की चवड़ाई लेनी है 30, 28, 32 छाती के लिए हमको 7 इंच की चवड़ाई लेनी है उसके अधिक चाती है तो हमको 1,5 इंच चवड़ाई लेनी है देखो जैसे आपको दिखाया है उसी तरह से 1,5 इंच इस तरफ और 1,5 इंच उस तरफ हमने टक्स की लाइन कीचिए सी लाइन को जोड़ा है अब जो यह सी जो पॉइंट है वो बगल के घेरे में जहाँ पर अच्छा दिखे वही जोड़ना है इस तरह से हमको इस आठ नंबर को या उससे पहले पाविंच या उससे पहले पाविंच उसी तरह से हमको जोड़ना है इस लाइन से हमारे फ्रेंट हिस्से हो गए दो भाल हो गए गलय जहां पर अगे गळा है उस भाग को एक नंबर दिया है और जहां पर वह अ cafe गहर है उसके नीचे हम नेश व'? और स्वेosse को दो नंबर दिया है इसी तरह से हमने यह फ्रेंट काट्रीं किया है तर आ अब हम इसको काटने वाले हें कि जिस तरह से हमने पूरी आयूटलाइन खीची है उसिको हमें काटना हे về फूरे फुर्ट के आमने आउटलाइन काट ली है इसके बाद हमको इस फरंड के धो हिसे धुभार बना नहीं यहरिए इस टक्स को आमें बाहर निकालना हैं हमें इस टक्स को हमें बाहर निकालना है एक नुमबर का भाग पूरा टक्स हमें काटकर बाहर फेकना है देखो टक्स भार रेका लाए इसको फेकना है हमें इस तरह से हमने प्रिंसेस कट वाला जिसको योग है वो फ्रंक काटा है अब इसके बाद हम इसके बाद हम इसको निशे जोड़ने वाले योग पट्टी का ड्राफ्टिंग करने वाले है अब हमको योग की ड्राफ्टिंग देखनी है पहले हम लाइन खीचेंगे सभी के लिए सभी माप के लिए सभी छटी घेरा के लिए इसकी जो लंबाई है यह साड़े चार इंच लेने है योग की लंबाई है वो साड़े चार इंच लेने है लाइन को पूरा करना है फिर योग की जो चोड़ा है वो कमर का चावता हिस्सा और दो इंच ज्यादा लेना है कमर का चावता इसा साथ आता है साथ और दो नो इस तरह से 28 कमर के लिए हमको यह योग हमने निकाला है यहाँ पर 0, 1, 2, 3 इस तरह से हमने योग का ड्राफ्ट किया है इसको हमें काटना है इस तरह से हमने योग निकाला है यह योग हमारा ऐसा फोल्ड पर बैटने वाला है नीचे फोल्ड आ जाएगा और इस तरह से जो नियोग ने गला है इसको फोल्ड करने के बाद ये सवा दो इंच तैयर हो जाएगा और ऐसे ही हम फ्रंट को सिलाई से जोडने वाले हैं इस तरह जब हम फ्रंट जोडते हैं उसको यो यो इसी तरह से हमको लगाना है इस तरह से सिलाई से हमको जोड कर इसको पलटना है इस तरह से जोडने के बाद हमारा यह योग वाला प्रिंसेस कट पुरा हो जाता है कपड़े का फोल लेना है यहाँ पर फोल लिया है देखो यहाँ पर कपड़ा फोल करके रखा है बैक हमें बैक हमने रखा है इस तरफ बैक का जो गले का हिस्सा है वो फोल्ड पे आना है फोल्ड पे लेना है पैक जैसा हमने कपड़े पर रखा है उसी तरह से उसको पूरा पेपर के बराबर कागज के बराबर काट कर लेना है गला भी काट कर लेना है Front हमने यहाँ पर जो रखा है जो line हमें पावींच बढ़ाने है सिलाई के लिए हमको σरी यहाँ पर पावींच बढ़ाना है और जो Front के दो हिससे कटेगे उसी तरह से दो नमबर के भी दो हिससे कटेगे और सिलाई के लिए हमें यह फ्रेंट एक नंबर वाला फ्रेंट श्रीफ पाव इंच आगे बढ़ाना है उसी तरह से दो नंबर वाला इसा भी जैसे हमने कागज कपड़े के ऊपर रखा है उसके दो हिस्से काटना है लिप्ट और राइट वाला और जहाँ पर हमने कटिंग किया था वहाँ पर यह स्रीफ हमको पाव इंच बढ़ा कर काटना है देखो यहाँ पर पाव इंच बढ़ा कर काटना है बाकी सब पेपर के बराबर काटना है पेपर से बिलकुल कागज से ज्यादा कुछ भी बढ़ा के नहीं काटना है जो बढ़ा हुआ हुआ है वो आपको बताया गाया है इ अगर हमें पीछे हुक लेने है बैक को हुक लेने है तो हमें फ्रंड का जो हिस्सा है बीच वाल एक नमबर वाला वो फोल्ड पर रखना है इस तरह से फोल्ड पर रखना है और गले का जो आगे के गले का जो नीचे का हिस्सा है उसे फोल्ड पर रखकर जैसे बताया गाया है उसी तरह से काटना है यह योग वाला प्रिंसिस कट है हमने इसका कटिंग और ड्राप्टिंग देखा है अभी इसको कपड़े पर कैसे रखते है ओ बता रहे है और कैसे काटना है ओ भी बताएंगे बैक हमें बैक का जो गला है वो गले का हिस्सा हमें कपड़े के फोल्ड पे रखना है इसके बाद हमें जैसा हमने कागज काट लिया था उसी तरह से बैक काटना है उसको कहीं भी नहीं बढ़ाना है सिर्फ हमने जो फ्रंड काटा था एक नंबर और दो नंबर का हिस्सा उसको सिर्फ जहापर हमने यहाँ शेप दिया था प्रिंसेस कट का उससे बाहर पाव इंच बढ़ा कर काटना है उसके बाहर पाव इंच बढ़ा कर काटना है और दूसरा नंबर हिस्से को भी जो दूसरा नंबर का प्रिंसेस कट का हिस्सा है उसको भी जहापर हमने काटा था फ्रंट के दो हिस्से बनाएते हैं, उस हिस्से के बाहर स्रिप, पाव इंच बढ़ा के सिला मारजिन हमें काटना है, इसको काटने के बाद हमें यह जो योग पट्टी है, इसके दो हिस्से काटने है, इसके दो हिस्से काटने है, देखो यहाँ पर यह दो हिस्से है, इसको कह काई भी नहीं बढ़ाना है Hi j求 दो भेएं इसो में काट् 2022ist lena je उस्के बाद में अगर हम प्रिंशेस कड खोग हुक लेना चाते बैक गनीषा कर डेना चाते है कि तो भाक का हिसा हम कहीं भी काट सकते हैं, बैक का हम कहीं भी काट सकते हैं, आगे का जो फ्रंड का हिस्सा है, वो फ्रंड के गले के नीचे का जो हिस्सा है, वो हमें फोल्ड पर काटना है, कोई भी ब्लाउज हो, उसके लिए जो स्लीव काटते हैं, वो स्लीव काटने के बाद, फ्रंड का जो बगल क घेरा है उसको गिनना है शोल्डर की तरब शिलाया मार्जन को छोड़ना है और छाती घेरे के बाहर की शिलाइ मार्जन को झोड़कर जो भगल का घेरा है उसको गिनना है और वो घेरा हमको बाहरा पाले भ希望 should स्क्रेपकरी